हेलो बच्चों, हम आज बात करेंगे कि school आपके कब से ओपन होंगे। तो बच्चों, school आपके 15 दिसंबर से ओपन होंगे। सभी कलेक्टर महोदय को हमारे गृह मंत्रालय मतलब गृह विभाग से नोटिस आ चुका है। नोटिस आप देखेंगे 5 दिसंबर 2020 को पब्लिश किया गया बच्चों। तो इसके आधार पर समस्त कलेक्टर या जो जिला दंड अधिकारी होते हैं, अपने एसपी महोदय होते हैं, उनके लिए ये लेटर लिखा गया है, जिसमें कहा गया है कि शिक्षण सत्र 2020 और 21 में कक्षा नौवीं से बारहवीं तक school ओपन होंगे नियमित रूप से। लेकिन बच्चों, आप लोग एक और नोटिस देख सकते हैं, ठीक है। इसमें आप MP छत्तीसगढ़ जो हमारा न्यूज़ चैनल है, इसमें कहा गया है कि कक्षा पहली से लेकर आठवीं तक के इस बार school ओपन नहीं होंगे, उनको प्रोजेक्ट वर्क के आधार पर पास कर दिया जाएगा। क्लियर हो गया बच्चों? तो school सिर्फ नौवीं से बारहवीं तक लगेंगे, जिसमें रेगुलर कक्षाएं जो होंगी वो दसवीं और बारहवीं की होगी। नौवीं और ग्यारहवीं का रेगुलर school नहीं होगा। हफ्ते में दो दिन या ज़्यादा ही यदि कोई आपकी इमरजेंसी रहती है तो आप तीन दिन भी school आ सकते हैं, लेकिन रेगुलर क्लासेस नौवीं और ग्यारहवीं की नहीं होगी। रेगुलर क्लासेस सिर्फ दसवीं और बारहवीं की होगी। तो इसके लिए बैठक बुलवाई जा रही बच्चों, तो आप इसको पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। नौवीं से बारहवीं के संबंध में यह उल्लेख दिया गया है, ठीक है। तो school नौवीं से बारहवीं के लिए खुले रहेंगे, ठीक है, लेकिन क्लासेस जो कंटिन्यू लगेगी वो सिर्फ दसवीं और बारहवीं के लिए लगेगी। तो आप ये नोटिस बिल्कुल पढ़ सकते हैं। आप देखेंगे लिखा हुआ है इसमें कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की मध्य प्रदेश माध्यमिक शिक्षा मंडल की परीक्षाएं नियमित समय पर संपन्न होंगी। परीक्षाएं भी नियमित सम-, समय पर संपन्न होंगी, मतलब जो मार्च में पेपर होते थे हर बार, वही इस बार भी होगा। मतलब मार्च में आपके पेपर होंगे बच्चों, याद रखेंगे। इसलिए आप लोग बिल्कुल पढ़ाई में ध्यान दें। क्लियर हो गया। इसके बाद यदि हम बात करें तो एक सप्ताह पश्चात से नियमित रूप से शैक्षणिक कार्य क्या हो जाएगा, संचालन किया जाएगा बच्चों। मतलब एक हफ्ते बाद आपकी क्लासेस कंटिन्यू लगना स्टार्ट हो जाएंगी, इस बात का आप ध्यान रखेंगे। कक्षा नौवीं और ग्यारहवीं के विद्यार्थियों के लिए विद्यालय में उपलब्ध स्थान के अनुसार सप्ताह में दो से तीन बार नियमित शैक्षणिक कक्षाएं लगेंगी। मतलब नौवीं से ग्यारहवीं सिर्फ तीन दिन, दो या तीन दिन ही लगेगी school में, ठीक है। जितना स्पेस यदि होता है, ज़्यादा स्पेस यदि होता है तो वो रेगुलर भी कर सकते हैं यदि उनके पास में स्पेस होता है, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हैं। कुछ school यदि छोटे भी होंगे तो उनको दसवीं तो बारहवीं ये तो पढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। लेकिन नौवीं से ग्यारहवीं, ग्यारहवीं जो है वो कंटिन्यू करना है या नहीं करना है वो school के ऊपर डिपेंड होगा कि भाई स्पेस है तो हम बुला सकते हैं, याद रखेंगे। आवश्यकता अनुसार एक कक्षा को दो सेक्शन में बांटा जा सकेगा ताकि सोशल डिस्टेंसिंग बने। मतलब आपकी सोशल डिस्टेंसिंग के साथ में क्लासेस चालू की जाएंगी। विद्यार्थी माता-पिता एवं अभिभावक की सहमति से विद्यालय आएंगे, ठीक है। ऑनलाइन अध्यापन की गतिविधि पूर्ववत जारी रहेगी, मतलब ऑनलाइन, ऑनलाइन क्लासेस भी कंटिन्यू चलेगी, है ना। इसमें ऑनलाइन क्लासेस को बंद करने के आदेश नहीं आए हैं बच्चों, याद रखेंगे, ठीक है। तो ऑनलाइन भी चलेगी और ऑफलाइन टेंथ टू ट्वेल्थ तो कंटिन्यू चलना ही चलना है।
इसमें और भी लिखा हुआ है कि जो नियम है बच्चों वो शासकीय और अशासकीय मतलब प्राइवेट और गवर्नमेंट स्कूल दोनों विद्या दोनों विद्यालय पर लागू होते हैं, ठीक है। तो कोई भी प्राइवेट स्कूल इसमें अपनी मनमानी नहीं कर सकता है कि हम ऑफलाइन स्कूल नहीं लगाएंगे, सभी को लगाना पड़ेगा बच्चों। तो बिल्कुल आप तैयारी करके रखें क्योंकि आपके पेपर मार्च में होंगे और नेक्स्ट वीक से आपका स्कूल लगेगा बच्चों, ठीक है। तो ये नोटिस जो आई थी ये सब जिला कलेक्टर और दंड अधिकारी जो हमारे एसपी महोदय होते हैं उनके लिए है। इसमें आ, सभी एसपी और अपने कलेक्टर महोदय लोगों से क्या पूछा गया है, राय ली गई है, ठीक है। लेकिन नेक्स्ट वीक से आपके स्कूल बिल्कुल चालू किए जाएंगे, ये आप पढ़ सकते हैं। मध्य प्रदेश शासन गृह विभाग, ठीक है, अपर मुख्य सचिव जो है वो राजेश जी, उनके द्वारा ये, ठीक है, पाँच दिसंबर को प्रस्ताव पारित किया गया था। तो आप लोग इसको पढ़ सकते हैं, ठीक है। और बिल्कुल तैयारी में लग जाइए बच्चों आप लोग, क्योंकि आपके एग्ज़ाम अब मार्च में ही होंगे। ज़्यादा ही हुआ तो आपके फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में एग्ज़ाम होंगे, लेकिन एग्ज़ाम की डेट वही रहेगी। तो बिल्कुल ठीक है, वीडियो आई होप आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। यदि वीडियो अच्छा लगा होगा तो इसी टाइप से हम लोग वीडियो बनाते हैं बच्चों आप लोगों के लिए। यदि आपको पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे सबसे पहले एकेडमिक, ठीक है, नाइन टू ट्वेल्थ की जितनी भी इन्फॉर्मेशन है या फर्स्ट टू ट्वेल्थ की जितनी भी इन्फॉर्मेशन है स्कूल के रिगार्डिंग, वो आपको हमारे चैनल पर प्रोवाइड की जाएगी। साथ ही साथ हम कॉम्पिटेटिव और जितने भी आपके एग्ज़ाम होते हैं, कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम हो गया, गवर्नमेंट जॉब की तैयारी होगी, वो सब हमारे चैनल पर करवाते हैं। तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ओके बच्चों, thank you for watching this video, have a nice day.